हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, अगर आप भी truecaller ऐप का पासवर्ड को भूल चुके हैं, आपने जो भी पासकोड को क्रिएट किया था वो आपको याद नहीं है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने truecaller ऐप के पासकोड को किस तरीके से तोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, इसलिए वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आप जैसे ही truecaller ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड आप यहाँ पे जैसे ही सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मैसेजिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक्टिव पासकोड लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ भी ऑप्शन नहीं दिखेगा, यानी कि यहाँ पे आपको फॉरगेट पासवर्ड का कुछ भी ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा। तो इस हालात में आप अपने पासवर्ड को किस तरीके से तोड़ सकते हैं, तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम अपने फ़ोन की सेटिंग में आ चुके हैं। उसके बाद आपके फ़ोन में कहीं पे आपको मोर सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको मोर सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉलेड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके फ़ोन में जितने सारे ऐप इंस्टॉल होंगे वे सारे ऐप का लिस्ट यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको truecaller ऐप पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर कैश वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन मिल रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको एग्जिट हो जाना है। यहाँ से एग्जिट होने के बाद अब जो है आपको अपनी truecaller ऐप को ओपन कर लेना है। तो गाइस, जब आप यहाँ पे truecaller ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा लोडिंग ले लेगा, तो यहाँ पे आपको वेट कर लेना है। एंड फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे आपको लेटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका फिर से truecaller app लॉगिन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको फिर से थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैसेजिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जब हमने फर्स्ट टाइम truecaller ऐप को ओपन किया था तो यहाँ पे एक्टिव पासकोड का ऑप्शन आ रहा था, बट अभी यहाँ पे नॉट सेटअप का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि जो हमारा पासकोड लॉक था वो यहाँ पे टूट चुका है। आप यहाँ पे जैसे ही पासकोड लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे फिर से पासकोड लॉक को लगा सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे आपको सेटअप नाउ का ऑप्शन वाले पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको लेटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से न्यू पासकोड लॉक को बना लेना है। यहाँ पे आपको वो पिन को क्रिएट कर लेना है जो आपको हमेशा याद रहे। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम में जो भी पिन दिए होंगे वही आपको सेकंड बार में दे देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका फिर से यहाँ पे नया पासकोड क्रिएट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं पासकोड की जगह यहाँ पे एक्टिव का भी ऑप्शन आ चुका है। तो इस तरीके से गाइस अगर आपको truecaller ऐप का पासकोड याद नहीं है तो आप उसे तोड़ के नया पासकोड को क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप सेटिंग के माध्यम से truecaller ऐप से लॉगआउट नहीं हो पा रही हो तो इसके लिए यहाँ से आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। आपको सबसे नीचे में प्राइवेसी सेंटर का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। एंड यहाँ पे आपको फ्रेंड्स डीएक्टिवेट का ऑप्शन मिल रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस डीएक्टिवेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हम दूसरा तरीका से भी truecaller ऐप से लॉग आउट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे लॉगिन करके फिर से आप वही तरीके को अपना सकते हैं जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया हुआ है। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करूंगा आपको इस वीडियो से आपका जो भी प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका होगा। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिला होगा तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एंड इस वीडियो के नीचे एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करें। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू वेरी मच।